मैं Yashvardhan आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपकी इस क्लास के अंदर। सभी आ जाएं, क्लास को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, सभी बच्चे जुड़ जाएं। जिन बच्चों को शाम बैच लेना है पशु परिचर का, ठीक है ना, वो बच्चे जुड़ जाएं। और वो इसी वीडियो के नीचे मोर पे क्लिक करेंगे तो Yashvardhan Sir का एक लिंक आएगा, उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपका ऐप डाउनलोड हो जाएगा। आप ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, adda247 लिख करके। जैसे आप ऐप डाउनलोड करोगे दोनों ही माध्यम से, इस वीडियो के नीचे दिए गए लिंक से, या फिर आप जो है ऐप डाउनलोड करेंगे, आपका अड्डा ट्वेंटी ऐप डाउनलोड करेंगे आप प्ले स्टोर से, तो आपसे पूछेगा select your category. Select your category में जाकर के स्टेट एग्जाम सेलेक्ट करें, राजस्थान सेलेक्ट करें और RMSSB select करें और शाम बैच ले लें। कोड लगाना है वाई सात सौ चौदह, वाई सात सौ चौदह कोड लगा के आप अपना बैच ले सकते हैं। ऐप पर आपको premium study material, current affairs, job alert, subject wise quiz, daily quiz, magazines, power और वीडियोस और नोट्स मिलते रहेंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मेरा लिंक, उससे आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। चलें भाई, मुर्गी का आहार आवास प्रबंधन कैसा होना चाहिए, पोल्ट्री फार्म कैसा होना चाहिए। यहाँ पर मुर्गी पालन व्यवसाय का उद्देश्य मनुष्य के लिए प्रोटीन युक्त आहार उपलब्ध कराना है। मुर्गी के अंडे एवं मांस में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन तो प्राप्त होता ही है, इसके साथ ही इनके उत्पाद में कम पूंजी व श्रम की आवश्यकता पड़ती है। फायदा तभी होगा, कोई भी किसान अगर इस तरह की गतिविधि कर रहा है तो फायदा कब होगा, जब कम खर्चे में अधिक उत्पादन हो जाए, कम खर्चे में अधिक उत्पादन के साथ साथ कम बीमारियां फैलें, कम मेंटेनेंस आए और अधिक बचत हो। मुर्गी पालन व्यवसाय उसी खूबी के साथ यहाँ पर मौजूद है। मुर्गी पालन व्यवसाय में लगभग 60 से 70% व्यय आहार पर ही होता है, अतः आहार पर अधिक ध्यान देना आवश्यक है। मुर्गी आहार में जल, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, खनिज पदार्थ, विटामिन तथा प्रति जैविक पदार्थ, एंटीबायोटिक्स भी शामिल होते हैं। तो मुर्गी का खाना जितना अच्छा होगा, मुर्गी का मांस, मुर्गी का मांस उतना ही अधिक पौष्टिक होगा, उतना ही अधिक जो है लाभप्रद होगा, उतना ही अधिक जो है, क्योंकि ये ही मांस, ये ही मुर्गे जो है मार्केट में भी जाएंगे। बड़े बड़े ब्रांड आजकल है, लीशियस वगैरह जैसे ब्रांड है, बिग बास्केट है, ब्लिंकिट्स है, ये बड़े बड़े ब्रांड जो है वो बहुत बड़ी मात्रा में जो है वो फ्रोजन मीट ले रहे हैं, ठीक है ना, और ऑर्गेनिक के नाम पर बहुत महंगा भी बेच रहे हैं मार्केट में। तो अगर आपके पास अच्छी आ, मुर्गी पालन की फैसिलिटी है आपके पास में, एक अच्छा पोल्ट्री फार्म है आपके पास में, जहाँ अपनी मुर्गियों को बहुत ध्यान से रखते हो आप लोग, बहुत अच्छे से उनको फीड करते हो, भोजन खिलाते हो, बहुत अच्छे से दवाइयाँ देते हो, एंटीबायोटिक्स देते हो, तो वो बहुत स्वस्थ होगी, और स्वस्थ होगी तो उसका मांस जो है वो अधिक मात्रा में क्या होगा, यहाँ पर बिकने वाला है, ठीक है।
यहाँ पर। तो यहाँ पे वसा है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन है, खनिज है, पदार्थ है, विटामिन तथा प्रतिजैविक पदार्थ, एंटीबायोटिक शामिल होते हैं। मुर्गी के आहार में औसतन कार्बोहाइड्रेट का आहार सत्तर से अस्सी प्रतिशत, वसा और आहार दो से पाँच प्रतिशत, प्रोटीन आहार दस से बीस प्रतिशत, खनिज आहार जीरो से आठ, वन पॉइंट जीरो से प्रतिशत तथा विटामिन भी उचित मात्रा में होने चाहिए। तो मुर्गी जो है कार्बोहाइड्रेट भी होनी चाहिए, वसा आहार भी होने चाहिए, प्रोटीन आहार भी होने चाहिए, खनिज आहार भी होने चाहिए और उचित मात्रा में विटामिन भी मौजूद होने चाहिए। आहार की मात्रा, मुर्गियों की आहार की मात्रा उनको पालने के उद्देश्य से नस्ल तथा आयु आदि कई बातों पर निर्भर करती है। सामान्यतः सौ वृद्धिरत पक्षियों को नौ सप्ताह में चालीस किग्रा, दसवें सप्ताह में तैंतीस किग्रा आहार देना चाहिए। मतलब दस वृद्धिरत मतलब सौ मुर्गे अगर हैं, मुर्गे मुर्गियाँ, तो नौ सप्ताह में चालीस किग्रा, नौ सप्ताह तक चालीस किग्रा भोजन देना है, फिर दसवें सप्ताह में तैंतालीस किग्रा भोजन देना है, फिर ग्यारह सप्ताह में प्रति सप्ताह एक किग्रा आहार की मात्रा में बढ़ोतरी करनी है। तो नौ सप्ताह तक चालीस किग्रा, दसवें में तैंतालीस, फिर ग्यारहवें में चौवालीस, फिर पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, ऐसे एक एक किलो मात्रा को बढ़ाते जाना है, जिससे उनका वजन भी बढ़े, ठीक है ना, मांस भी अच्छा बने, मांसपेशियां बढ़िया बने उनकी, ठीक है ना, मांसल बने वो, उतना ही फायदा है। जितना भारी होगा मुर्गा उतना ही फायदा है। अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए अंडा देने वाली मुर्गियों के लिए प्रति मुर्गी सौ से दो सौ ग्राम दाना प्रतिदिन देना चाहिए। इस प्रकार अंडे देने वाली सौ मुर्गियों के लिए एक इक्कीस से चौबीस सप्ताह में दस किग्रा, पच्चीस से अट्ठाईस सप्ताह में ग्यारह किग्रा, उनतीस से चालीस सप्ताह में तेरह किग्रा, इकतालीस से साठ सप्ताह में चौदह किग्रा तथा इकसठ से पचहत्तर सप्ताह में पंद्रह किग्रा आहार प्रतिदिन देना चाहिए। तो यहाँ आहार की मात्रा दी गई कि अगर आपको मांसल बड़े मोटे मुर्गे और मुर्गियाँ चाहिए मांस के लिए तो दाने की मात्रा जो है वो बढ़ानी है, अच्छा भोजन देना है। साथ के अंदर ही अगर आपको अंडे की उपज बढ़ानी है तो सौ से एक सौ बीस ग्राम प्रतिदिन के हिसाब से जो दाना देना है, ठीक है ना। और उसके बाद ग्रेजुअली इक्कीस से चौबीस सप्ताह तक दस किग्रा, फिर पच्चीस से अट्ठाईस सप्ताह तक ग्यारह किग्रा, उनतीस से चालीस सप्ताह तक तेरह किग्रा, हर एक वीक के बैलेंस के अंदर एक एक किग्रा जो है दाने की मात्रा बढ़ाई जानी चाहिए। आ, आ, आहार निर्धारण करने के सिद्धांत, मुर्गियों की आवश्यकताओं के तथा अवस्थाओं के अनुसार आजकल बाजार में निम्नलिखित प्रकार के आहार मिलते हैं। प्रारंभिक आहार, भाई छोटे बच्चों को क्या दिया जाए, वृद्धि आहार ग्रोवर जिससे बड़े हो जाए, अंडा उत्पादन आहार लेयर राशन, प्रजनक आहार ब्रीडर राशन, भाई उनसे प्रजनन भी कराना है, बायलर प्रारंभिक आहार, बायलर मतलब जो बच्चे नहीं, मतलब अंडे वैसे अंडे नहीं दे सकते जिनसे बच्चे हो जाए, मतलब छोटे चूजे हो जाए, केवल बॉयलर है, केवल मांस के लिए उत्पादित किए गए हैं या केवल अंडा उत्पादन के लिए उत्पादित किए गए हैं, इस तरह को बॉयलर कहते हैं, बॉयलर फिनिशर आहार, है ना। तो यहाँ पर स्टार्टर आहार जो है चावल पॉलिश पॉलिश दी जानी चाहिए पच्चीस आहार, फिर सेकंड में बीस ग्राम बीस प्रतिशत दिया जाना चाहिए, है ना। और मूंगफली खली जो है बीस प्रतिशत फिर बीस प्रतिशत दी जानी चाहिए। पीली मक्का जो है बीस प्रतिशत, गेहूं का चापड़ जो है वो पंद्रह प्रतिशत, ज्वार दस प्रतिशत, मछली का चूरा सिक्स पॉइंट फाइव प्रतिशत, लाइम स्टोन मार्बल ग्रीट है ना, जो है एक चूना पत्थर जरूरी है, है ना, ठीक है ना, ठीक है ना, कैल्शियम प्राप्त होता है इससे। हड्डी का चूर्ण एक और प्रीमिक्स एक और नमक जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत दिया जाना चाहिए।
आप देखना कि अगर किसी आप अंडे खा रहे हो, आप एक थड़ी पर पाँच रुपए का अंडा जो है वो दस रुपए का बॉयल करके आपको देता है। एक आप अच्छी क्वालिटी का अंडा मंगवाओ, क्वालिटी भी अंडों की यहाँ पे। एक अंडा आपको तीन रुपए में बारह बारह छत्तीस, मतलब पाँच बारह पंचे साठ, साठ सत्तर अस्सी सौ रुपए के मिल जाएंगे। और कुछ अंडे आपको एक सौ अस्सी रुपये के भी जो है वो बारह मिलेंगे, है ना। कुछ अंडे दस अंडे भी एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे, दो सौ रुपये मिलेंगे, क्योंकि ऑर्गेनिक खिलाया गया है और उनके टेस्ट में भी बहुत फर्क होता है, ठीक है ना। अच्छा आहार खिलाया है तो अच्छा आहार, अगर मुर्गे ने अच्छा खाया है तो आप भी अच्छा खाओगे, मुर्गी ने अच्छा खाया तो आप भी अच्छा खाओगे, ठीक है ना। चावल पॉलिश ग्रोवर के लिए जो बढ़ रहा है उम्र बाईस प्रतिशत, मूंगफली खली बीस से पॉइंट पाँच से पाँच प्रतिशत, जवार बीस प्रतिशत, पीली मक्का दस प्रतिशत, गेहूं का चापड़ दस प्रतिशत, मछली का चूर्ण सात प्रतिशत, लाइम स्टोन तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत, हड्डी का चूरा एक प्रतिशत, प्रीमिक्स एक प्रतिशत, शीरा या लपटी चार पॉइंट पाँच प्रतिशत, नमक जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत मात्रा के अंदर उपलब्ध रहता है। यहाँ पर देखिए चावल है, मूंगफली है, जैसे मात्रा बढ़ा देंगे भोजन की, ठीक है ना। मुख्य मुद्दा ये है यहाँ पर। लेयर्स आहार है ना, लेयर्स राशन देना है, चावल पॉलिश, मूंगफली खली, पीली मक्का है ना, गेहूं का चापड़, मछली का चूर्ण, लाइम स्टोन, सबको बस इनकी मात्रा कम या ज़्यादा की जा रही है, ठीक है ना। मात्रा जो है वो बढ़ाई और घटाई जा रही है इनकी मात्रा, ठीक है ना। और उन मात्राओं के अंदर जो है इनको वो दिया जा रहा है, जिससे जो भी टारगेटेड उत्पाद है, मांस का उत्पादन है या अंडे का उत्पादन है, वो अच्छा रूप से, पोषण रूप से बढ़ाया जा सके। बायलर राशन सामान्यतः बायलर्स को लगभग छह से आठ सप्ताह की आयु में बेच दिया जाता है, क्योंकि छह सप्ताह की आयु में एक बायलर का वजन लगभग डेढ़ किलोग्राम हो जाता है। इसके पश्चात इन्हें पालना आर्थिक दृष्टि से लाभप्रद नहीं होता। डेढ़ से दो किलो का मुर्गा जो है वो मार्केट में आ जाता है। इससे भारी मुर्गा फिर महंगा पड़ता है, क्योंकि उसके राशन पर भी खर्चा हुआ, जितना खर्चा हुआ है उतनी तो फिर वो जो पोल्ट्री फार्म चला रहा है वो भी अपना लाभ लाभ के लिए चला रहा है, तो फिर वो महंगा देगा। अतः इस अवधि में दिया जाने वाला राशन ही बायलर्स राशन कहलाता है। आजकल बाजार में तैयार दाना मिलता है। इनमें मक्का, गेहूं, चापड़ आदि खाद्य पदार्थ निर्धारित मात्रा में मिलाकर पक्षियों को खिलाया जाता है। बायलर्स को स्टार्टर तथा फिनिशर दो प्रकार के आहार नियमानुसार देना चाहिए। मक्का पीली बयालीस प्रतिशत से पैंतीस प्रतिशत, जौ सिक्स पॉइंट फाइव प्रतिशत, जवार बारह प्रतिशत, चावल पॉलिश सात पॉइंट पाँच प्रतिशत, मूंगफली की खली अट्ठाईस। तो बायलर स्टार्टर शुरुआत में जो छोटा बच्चा है उसको ये मात्रा दी जाएगी, और बायलर फिनिशर जब वो मार्केट में जाने वाला है उससे पहले जो उसको एक दो या तीन सप्ताह जो मात्रा दी जाएगी वो ये है यहाँ पे सामने, ठीक है। चले तो पीली मक्का बयालीस, आहार सेकंड पैंतीस प्रतिशत, वहाँ पच्चीस प्रतिशत और पैंतीस प्रतिशत। शुरुआत में अधिक दी जा रही है मात्रा जिससे वो सौष्ट बन सके, है ना, वजन बढ़ सके उसका। चावल पॉलिश, मूंगफली खली, गेहूं का चापड़, मछली का चूर्ण, शीरा लपटी, हड्डी का चूर्ण, प्रीमिक्स नमक आदि इन सब मात्राओं के अंदर जो है वो दिया जाता है।
आहार व्यवस्था, मुर्गियों के लिए आहार प्रबंधन करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। किन किन बातों का ध्यान रखेंगे? आहार में स्थानीय स्तर पर उपलब्ध होने वाले दानों को भी शामिल करना चाहिए। भाई आपके जो है वो गेहूं के दाने हैं, है ना, गेहूं के दाने हैं, चावल है आपके, अगर चावल है, बाजरा होता है आपके ना, बाजरा है, मक्का है, जवार है, ठीक है ना, तो इनको भी शामिल करना है, ठीक है ना, जो इस तरह की फसलें हो रही है इनको भी शामिल करना है, ठीक है ना, लोकल स्तर पर, ठीक है ना। आहार संतुलित होना चाहिए जिससे कि पक्षियों की सभी आवश्यकता की पूर्ति हो सके, में वृद्धि और विकास की तीव्र हो सके। भाई प्रोटीन भी चाहिए, विटामिन भी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट भी चाहिए, वसा भी चाहिए, एंटीबायोटिक्स भी चाहिए। तो जितना अच्छा भोजन देंगे उतनी ही अच्छी मात्रा में उनका मांस भी बढ़ेगा। अगर अंडा टारगेट किया किया गया है, अंडा उत्पादन बढ़ाना, अंडा उत्पादन बढ़ेगा, और अंडा उत्पादन भी बढ़ेगा तो अच्छा अंडा उत्पादन बढ़ेगा, ठीक है ना, और पक्षी भी जो है वो स्वस्थ रहेंगे। आहार को सस्ते दाने को शामिल करना लाभप्रद होता है। आहार में शामिल सामग्री को पीस कर खिलाया जाना चाहिए जिससे अच्छी मात्रा में खा सकें वो, ठीक है ना। तो क्या चाहिए, एक तो लोकल स्तर पर जो भी भोजन सामग्री उपलब्ध है वो दो, आप फ्रूट्स भी दे सकते हैं, उनके मतलब छिलके वगैरह भी जो है वो भी दिए जा सकते हैं, ठीक है ना। आहार को संतुलित होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये, तभी संतुलित जो जीव है वो विकसित हो सकेगा। सस्ते दाने भी शामिल है किए जाने चाहिए और पीस करके इनको सामग्री खिलानी है। मुर्गियों की संख्या के अनुसार आहार निर्धारित मात्रा की तोलकर पक्षियों को खिलानी चाहिए, है ना। जो भी है 25 ग्राम, 25%, 30%, 35%, 3%, 1%, जो भी मात्रा देनी है उस मात्रा को आपको तोल करके खिलाना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, तोल करके वो मात्रा दोगे आप, ठीक है, एक निश्चित क्वांटिटी में वो मात्रा दोगे आप, तोल करके दोगे, ठीक है, जिससे सही आहार जो है वो पहुंच सके, ठीक है ना। क्योंकि अति पोषण और कुपोषण दोनों ही अवस्था ना हो, कम रह जाएगा तो कुपोषण हो जाएगा, अधिक पहुंच जाएगा तो अतिपोषण हो जाएगा, तो उससे बीमारी फैलने का डर रहता है। खाद्य सामग्री को मिक्सर से मिलाकर लेना चाहिए, इससे अल्प मात्रा वाली सामग्री तथा विटामिन, एंटीबायोटिक आदि भली भांति सामान्य रूप से मिल, अच्छे से मिल जाए। उस आहार के अंदर प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट वैसा सब कुछ होनी चाहिए, पूर्ण रूपेण होना चाहिए, कैल्शियम, वैल्शियम, फास्फोरस वगैरह सब कुछ, जिससे उनको उपयुक्त मात्रा में भोजन प्राप्त हो सके वहां पर, ठीक है। पक्षियों की संख्या अधिक होने पर मैश, दलिया थोड़ा सा गीला करके भी खिला। दलिया मतलब गेहूं का जो होता है पिसा हुआ, अर्ध पिसा हुआ, ना तो आटा बना ना कंप्लीट गेहूं, दलिया जो होता है मोटे मोटे खुरदरे जो दाने होते हैं दरदरे से, वो देना चाहिए। आहार तैयार करने व संग्रह करने के कमरे में समय समय पर कीटाणुनाशक दवा सावधानी पूर्वक छिड़की जानी चाहिए। भाई मुर्गों मुर्गियों को भी इंजेक्शन देंगे, उनको भी एंटीबायोटिक देंगे, साथ में ही बीमारी ना फैले इसके लिए जो है वो फिनाइल वगैरह की जो है वहाँ पर कमरे के अंदर जो है वो पोचे और उनका छिड़काव होना चाहिए। छिड़काव का ध्यान रखना है कि यह फिनाइल की मात्रा जो है वो कि मुर्गों के शरीर में ना चल जाए, इसका ध्यान रखना है। साफ सफाई से रखना है, किसी बीमारियाँ ना फैलें, है ना। बीमारियाँ फैल गई तो पूरी पोल्ट्री खराब हो जाएगी। अधिक समय तक के लिए आहार तैयार करने नहीं रखना चाहिए, है ना, इससे खराब हो जाएगा, पुराना आहार होता है वो क्या हो जाएगा, खराब होने की चांस रहता है।
आहार कक्ष जंगली जानवरों, पक्षियों, चूहों, कीड़ों आदि से सुरक्षित होना चाहिए, ठीक है ना। आहार के कमरे में सीलन नहीं होनी चाहिए, किसी भी तरह की कीटाणु फैल जाएंगे। बनाया हुआ आहार सदैव बंद पात्र में रखा जाना चाहिए, बनाया हुआ आहार सदैव बंद पात्र में रखना चाहिए। खाद्य सामग्री की उपयोगिता, मूल्य तथा गुणवत्ता के आदि अच्छी होनी चाहिए, है ना। क्वालिटी एंड क्वांटिटी दोनों बढ़िया होनी चाहिए। आवास प्रबंधन, मुर्गी पालन व्यवसाय में अधिकतम लाभ प्राप्त, जैसे मैं आपको फोटो दिखाता हूँ ना, पोल्ट्री फार्म डायग्राम, है ना, is a very good thing. Poultry poultry farm management diagram, ठीक है ना, इमेज ये देखो आप, इस तरह के बहुत सारे आपको यहाँ पे पोल्ट्री फार्म डायग्राम देखो आप, है ना, ये किस तरीके से जो है वो पोल्ट्री फार्म को जो है वो मैनेज करना है, एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट के रूप में आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो पोल्ट्री फार्म को इस तरह से मैनेज करना है, ठीक है ना भाई। यहाँ से जो मांस का उत्पादन हो रहा है, ठीक है ना, एग्स हैं, टर्कीज हैं, मीट बर्न्स हैं, staff of the poultry factory जो है किस तरह से उनको रखेंगे सुरक्षित रूप से साफ सुथरा करके, ठीक है, किस कितनी मात्रा में भोजन देना है, ये सब बड़े इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर साथ में आपको दिखा दूँ मैं, जैसे ये है आपका, है ना, ये देखो आप, ये बढ़िया सिस्टम है एक, देख लेते हैं इसको भी, पढ़ लेते हैं इसको भी। पोल्ट्री फार्म खोलो तो बढ़िया रहेगा आपके लिए भी। ये देखो आप, है ना, यहाँ पर एक ऑफिस सिस्टम है, प्रोडक्शन मैनेजमेंट मॉड्यूल है, एक्सपर्ट टीम है, ट्रेसेबिलिटी मॉडल है, है ना, वैन है, डेटा सर्वर है। भाई मुर्गी के अंडे कब होंगे, कब ग्रोथ होगी, कितनी उसमें रखना है, कंट्रोल होना है, कब मार्केट में जाना है, कितनी मात्रा में भोजन देना है, कितनी मात्रा में प्रोडक्शन करना है, कितना पैसा खर्च होगा, ठीक है ना, मुर्गियों को स्वस्थ कैसे रखना है, स्वस्थ उत्पादन कैसे प्राप्त करना है, ठीक है ना। तो ये सब जो है वो बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ठीक है। ये सब यहाँ पर क्या है, बेहद इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स है। चलो भाई, आवास, पशुपालन व्यवसाय से अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि पक्षियों की वृद्धि तेजी से हो, उनका स्वास्थ्य अच्छा हो, मृत्यु दर न्यूनतम हो, उनको सुरक्षा व उचित प्रबंधन हो तथा तभी उत्पादन अधिक होगा। भाई आवास अच्छा होना चाहिए, कीट रहित, रोग रहित होना चाहिए। आवास इस तरह से हो जहां पर उन्हें अच्छी वायु मिल सके, अच्छे से भोजन मिल सके, बीमारियां कम से कम फैलें, अच्छे से वो घूम सके, ठीक है ना। स्वस्थ जितना पशु होगा या पक्षी होगा उतना ही अधिक उत्पादन देगा, ठीक है ना। अगर वो अस्वस्थ दशाओं में है, उसे अस्वस्थ अपोषणीय भोजन मिल रहा है, तो कभी भी आप उसे उत्पादन की भी उम्मीद नहीं कर सकते। आज दिन बीमारी होंगी, नुकसान ज़्यादा होगा, फायदा कम होगा, ठीक है।
उपयुक्त सारी बातें एक अच्छे आरामदायक आवास द्वारा ही पक्षियों पर उपलब्ध कराई जा सकती है। आवास का चयन, मुर्गी पालन तो आवास का चयन करते समय निम्न दृष्टिकोणों को ध्यान रखना चाहिए, ठीक है ना। स्थान का चयन, स्थान आबादी से बहुत अधिक दूर नहीं होना चाहिए। भाई हाथों हाथ प्रोडक्शन हुआ, आपको हाथों हाथ आबादी में प्रोडक्शन पहुंचाना है तो बहुत दूर जो है वो नहीं होना चाहिए। सबसे पहला तो एस्पेक्ट ये है, बहुत दूर जो है वो होने का खेल नहीं होना चाहिए, नजदीक होना चाहिए। स्थान आसपास के स्थान से थोड़ा ऊंचा होना चाहिए, है ना, थोड़ा ऊंचा उठाना चाहिए, ऐसे नहीं कि सांप स्लीटे ऊपर आ जाए। उस स्थान पर सूर्य का प्रकाश, वायु संचार कोई बाधा, बहुत ही अच्छा होना चाहिए, बढ़िया सा हवा आए, हवा जाए, बढ़िया से जो है वो धूप चमके, क्योंकि धूप भी जो है वो स्टेरिलाइजेशन का काम करनी है, सैनिटाइजेशन और हाइजीन का काम करती है। अच्छे से हवा हो, अच्छे से इलाके में फैला हुआ हो, बढ़िया हवा आए, बढ़िया रोशनी आए, उचित पानी और बिजली की व्यवस्था हो, आवागमन के लिए पर्याप्त साधन, आपके पास एक गाड़ी हो, है ना, आपके पास एक पिकअप वगैरह हो, आप किराए पे ले सको, शहर में जल्दी आपका उत्पादन पहुंच सके, अंडे मुर्गे जो भी आपको बेचने हैं मांस के लिए, अंडों के लिए, वो उत्पादन स्पीड से जो है वहां तक पहुंचे, या स्थान पक्षियों के शत्रुओं तथा कीड़ों और मकोड़े से पूर्णतः सुरक्षित हो। बिल्लियां भी हैं, कुत्ते भी हैं, कीड़े हैं, मकोड़े हैं, सांप हैं, ये सब उसके अंदर ना घुसे, इसलिए आपको इतनी सिक्योरिटी करनी पड़ेगी वो सुरक्षित रूप से रह सके, ठीक है। भूमि अधिक महंगी ना हो, भाई महंगी आपने करोड़ों रुपए की जमीन खरीद ली, बच्चा क्या हो सके तो अधिकतर लोग अपने खेत में ही कर लेते हैं, सस्ती भूमि लेकर के आप इस जो है पोल्ट्री फार्म को लगाएं। आवास के गुण, आवास इस प्रकार से बना हो कि वह पक्षियों को पूर्ण सुरक्षा प्रदान कर सके। आवास में पक्षियों के लिए प्रकाश वायु के आवागमन का समुचित प्रबंधन हो। आवास बिल्कुल सूखा रहना चाहिए, अर्थात उसमें छत या दीवारों से जल का रिसाव, फर्श से जल का बहना या पानी के पात्रों का जल का रिसाव रिसना आदि किसी भी कारण से सीलन नहीं हो, ठीक है ना। आवास सदैव स्वच्छ रहना चाहिए, आवास सदैव स्वच्छ रहना चाहिए, ठीक है ना। क्या रहना चाहिए? बिल्कुल साफ सुथरा हो, किसी प्रकार का सीलन ना हो, बिल्कुल सूखा, स्वस्थ, अच्छी हवा, जैसे अपने घर होता है ना बिल्कुल साफ सुथरे, वैसे जानवरों के लिए व्यवस्था होनी चाहिए। क्योंकि जितना अच्छा आवास होगा उतने अधिक उत्पादन में वृद्धि होगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, आवास खराब है, गीला है, कीड़े मकोड़े आ रहे हैं तो रोग फैलेंगे, रोग फैलेंगे तो आपका पैसा लगा हुआ जो है वेस्ट हो जाएगा। जितना डिजायरेबल आपने जो पैसा लगाया, आप जितना चाहते हो कि मैं लाखों रुपए कमाऊं इस पोल्ट्री फार्म से, फिर उतने लाखों रुपए नहीं कमा सकते, फिर फिर चीज़ें फेल हो जाएंगी आपकी, और जब चीज़ें फेल हो जाएंगी तो फिर चीज़ें ढंग से काम नहीं कर पाएंगी। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है कि चीज़ें ढंग से काम करें यहाँ पर, ठीक है ना। यह है मामला। मुर्गियों की नस्ल संख्या के अनुसार उनके पर्याप्त स्थान उपलब्ध हो, ठीक है ना। मुर्गीशाला मनुष्य के आवासों के अर्थात आवास क्षेत्रों के समीप नहीं होनी चाहिए, अन्यथा दुर्गंध घरों में रहती है। आवास क्षेत्रों से अधिक दूर होने पर आने जाने में समय और श्रम अधिक लगता है। बहुत अधिक दूर भी ना हो, बहुत अधिक नजदीक भी ना हो, क्योंकि बदबू तो आएगी, बीट वीट करती है मुर्गियां तो, ठीक है ना, जानवर है तो बदबू तो आएगी। बहुत अधिक दूर भी ना हो, बेचने वाले स्थान से भी, घर वाले से कोई इमरजेंसी तो आप फटाफट जा सको, है ना, और आपके पास साधन हो वहां तक पहुंचने का, यह आवश्यक है। तो आज अपन ने मुर्गी पालन की आवास की व्यवस्था देखी, उनके उत्पादन को कैसे बढ़ाएं, उनका आहार कैसा हो, उनकी व्यवस्था कैसी हो, इसके बारे में अपन ने क्या कर लिया आज विस्तृत जो है वो चर्चा कर ली है। ठीक है, क्लास को शेयर करते रहें लगातार। जैसे अपने चुनाव खत्म होते हैं, नई सरकार है बन, तीन दिसंबर को अपना रिजल्ट आ जाएगा तो क्लियर हो जाएगा कि कौन सी किसकी सरकार बन रही है, कौन लोग जो है वो हमारा सत्ता शासन को चलाएंगे, कौन लोग हैं जो हमारे काम को देखेंगे, हमारा शासन संभालेंगे, हमारा ध्यान रखेंगे। तो जैसे ही नई सत्ता आती है, आते ही आपके एग्जाम के हो सकता है जनवरी के अंदर फॉर्म मतलब जो फॉर्म बीच में बंद हो गए तो वापस ओपन हो जाए, ओपन होकर के जो है वो फॉर्म अपने जनवरी फरवरी तक फॉर्म भर जाए, अपना जून जुलाई तक एग्जाम लग जाए, ठीक है ना। तब तक जो है लगातार पढ़ते रहो। तो क्या करना है आपको, इसी वीडियो के नीचे जाना है आपको, है ना, बिल्कुल फर्स्ट क्लास, इसी वीडियो के नीचे जाना है और आप देखोगे कि जैसे आप मोर पे क्लिक करोगे, वीडियो को ऊपर उठा के मोर आ रहा होगा, Yashvardhan Sir का एक लिंक आएगा, उस लिंक पर क्लिक करोगे, है ना। लिंक पर क्लिक करते ही आपको स्टेट एग्जाम वो सिलेक्ट और कैटेगरी पूछेगा आपसे, आपको स्टेट एग्जाम सेलेक्ट करना है, आपको राजस्थान सेलेक्ट करना है, राजस्थान के बाद में आपको R S M S S B select करना है और यहाँ पर शाम बैच आपका छः दिसंबर से चलेगा, चुनाव के बाद में शाम बैच। बाय नाउ पर क्लिक करना है, वाई सात सौ चौदह कोड लगाना है, वाई सात सौ चौदह कोड लगाना है, आठ सौ उनतीस रुपये का ही कोड, आठ सौ उनतीस रुपये का आपको ये बैच पड़ेगा, ठीक है ना, वाई सात सौ चौदह कोड लगा करके। इसमें क्या कुछ मिलेगा आपको, इसमें आपको जो है वो तीन सौ प्लस घंटे की लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, ठीक है ना। पार्ट ए और पार्ट बी कंप्लीट मिलेंगे आपको, मतलब राजस्थान जीके पूरा और पशुपालन पूरा। पीडीएफ आपको मिल जाएंगे डेली, नोट्स आपको मिल ही जाएंगे, वीकली आपको जो है वो टेस्ट करवाई देंगे हम यहाँ पर, शॉर्ट नोट्स भी आपको दे ही देंगे हम लोग रिवीजन के लिए, साथ में रिवीजन क्लासेस भी आपकी करवाई देंगे। तो ये सब काम हम आपको करा देंगे इस बैच में छः दिसंबर से, ठीक है ना। तो खुश रहें, आबाद रहें, जिंदाबाद रहें, हंसते खेलते गाते रहें। और ठंड है तो ध्यान रखें, बारिश भी हो रही है, पश्चिमी विक्षोभ भी एक्टिव है, ठीक है। तो आज के लिए क्लास में ये समाप्त करता हूँ और आप क्लास को शेयर करते रहें और लगातार धीरे धीरे शनि तैयारी करते रहें। जैसे ही आती है खबरें तो अपन अपनी पूरी ताकत के साथ इस एग्जाम की तैयारी करना शुरू कर देंगे। तो शांतिकाल का लाभ उठाएं, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ऐप को डाउनलोड करें। धन्यवाद, खुश रहें।